हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे न्यू पैटर्न english क्वेश्चन सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, और ये क्वेश्चंस IBPS PO, IBPS clerk और दूसरे सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए प्री और मेंस दोनों के लिए ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, ये टाइप वन का क्वेश्चन है और इसमें मैंने तीन या चार टाइप के अलग अलग क्वेश्चंस लिए हैं। तो इसमें आपको बेनिफिट ये होगा कि किसी भी तरीके का क्वेश्चन आता है तो उसको आप आसानी से आप सॉल्व कर पाएंगे। तो इसीलिए मैं एक ही वीडियो में कई टाइप के क्वेश्चन, अलग अलग टाइप के क्वेश्चन लेता हूँ। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं एक क्वेश्चन दिया है, जैसे ये क्वेश्चन दिया है और इसमें सेंटेंसेस यहाँ पर दिए हैं वन टू थ्री फोर फाइव। ठीक है, ये बेसिकली एक पैसेज होता है और इस पैसेज में जो सेंटेंसेस होते हैं उनको डिसअरेंज कर दिया जाता है, आगे पीछे उनको लगा दिया जाता है और एक सेंटेंस जो होता है वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट होता है, जिसको हम बोलते हैं ऑड वन आउट। तो उस ऑड वन आउट सेंटेंस को आपको अलग करना है और बाकी के जो रिमेनिंग चार सेंटेंस हैं उनको सीक्वेंस में आपको लगाना है और उसके उसके अकॉर्डिंग एक पेयर बनाना है। जैसे ए बी सी डी हो गया, डी सी ई एफ हो गया, या एक दो तीन चार हो गया। ठीक है, तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या किया है, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको पेयर नहीं बनाना है, केवल ऑड वन आउट निकालना है। तो इस तरह के क्वेश्चंस प्री में निश्चित रूप से आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो यहां से हम पढ़ते हैं in Chhattisgarh, in Chhattisgarh Dantewada, Bastar, Bijapur and Sukma are the main centre of Maoist activity currently. ठीक है, छत्तीसगढ़ में ये ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं, यहां पर माओइस्ट एक्टिविटी करेंटली चल रही है। Many areas within these districts, देखिए यहां पर दीज आया है, दीज का मतलब है कि इनके लिए ये जो नाउन यहां पर यूज हुए हैं, दंतेवाड़ा, बस्तर, बीजापुर, इनके लिए यहां पर हमने दीज लगाया, यानी ये दोनों सेंटेंस कनेक्टेड हैं। ठीक है, इसके बाद हम आगे पढ़ते हैं, threat to politicians and their backers are being freely held out, मतलब पॉलिटिशियंस को थ्रेट दी जा रही है। तो यहां पर हम माओइस्ट एक्टिविटी की बात कर रहे हैं, यहां पर हम माओइस्ट एक्टिविटी की बात कर रहे हैं, लेकिन ये सेंटेंस बिल्कुल अलग है। यहां पर थ्रेट टू पॉलिटिशियंस की बात हम कर रहे हैं। ठीक है, आगे हम पढ़ते हैं, ambushes of security forces personnel occur at regular interval. Ambushes क्या होता है? एम्बुशेस जैसे माओइस्ट होते हैं और दूसरे आतंकवादी होते हैं, वो घात लगा के हमला करते हैं, तो उस घात लगाने की एक्टिविटी को हम एम्बुशेस बोलते हैं। ठीक है, ambushes of security forces personnel occur at regular interval, तो ये भी माओइस्ट एक्टिविटी से कनेक्टेड है। इसमें हम देखते हैं in March this year seven central reserve police forces jawans were killed in Dantewada, इसमें भी दंतेवाड़ा आया है तो ये रिलेटेड है। ठीक है, एम्बुशेस, देखिए माओइस्ट एक्टिविटी जो होती हैं वो एम्बुशेस का प्रयोग करती हैं, तो माओइस्ट एक्टिविटी से ये सेंटेंस कनेक्टेड है। लेकिन ये जो सेंटेंस है ये थोड़ा सा डिस्कनेक्टेड है माओइस्ट एक्टिविटी से, क्योंकि इसमें लिखा है threat to politicians and their backers, मतलब जो पॉलिटिशियंस होते हैं उनके जो बैकर्स होते हैं, उनको जो सपोर्ट करते हैं, उनको थ्रेट्स दिए जा रही हैं, धमकी दी जा रही है। तो यहाँ पर हम माओइस्ट एक्टिविटी के अटैक के बारे में बात कर रहे हैं, कहाँ कहाँ अटैक हो रहे हैं, यहाँ पर हम धमकी के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये सेंटेंस जो है ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है और थर्ड सेंटेंस इसमें आपका अलग हो जाएगा। इसके बाद एक दो चार पाँच, ठीक है, एक दो चार पाँच का आपको पेयर बनाना पड़ेगा। तो इसमें देखिए नीचे अगर ऑप्शन दिए हैं तो केवल आप दो सेंटेंसेस हैं, इनके आप पेयर बना लीजिए, उसके अकॉर्डिंग आपको नीचे आंसर मिल जाएगा। आपको चारों का पेयर बनाना जरूरी नहीं है। जैसे यहां पर मैंने बताया कि फर्स्ट आएगा पहले, ठीक है, पहले फर्स्ट आएगा और फर्स्ट के लिए जो यहाँ पर नाउन आ रहे हैं उसके लिए यहाँ पर these pronoun का यूज किया है। तो इसमें, इसमें जो ऑप्शन आपका, आपका जो पेयर बनेगा वन और टू से ही बनेगा, ठीक है, वन टू से बनेगा। उसके बाद, अ, वन टू के बाद यहाँ पर दंतेवाड़ा आया, फाइव आ जाएगा और उसके बाद ये फोर आ जाएगा। इस तरह से आपका एक पेयर इसमें बन जाएगा। सेकंड सेंटेंस हम यहाँ देखते हैं, how do we explain that, uh, with similar economic improvement the Indian perceived that their fortunes were improving while the Pakistani did not. इसमें यहाँ पर हम इंडिया और पाकिस्तान को कंपेयर कर रहे हैं। देखिए, how do we explain that with similar economic improvement, मतलब दोनों ही कंट्रीज में इकोनॉमिक इंप्रूवमेंट सिमिलर हो रहे, हो रहे हैं, उसके बावजूद भी Indians perceived that their fortunes were improving while the Pakistan did not. मतलब इंडियन के जो फॉर्चून्स है, इंडियंस मतलब ज़्यादा तरक्की कर रहे थे, पाकिस्तान उतनी तरक्की नहीं कर पा रहा था, और, और सेम इकोनॉमिक इंप्रूवमेंट होने के बावजूद। आगे हम पढ़ते हैं, could this be because there was greater income inequality in Pakistan than in India. इसमें भी हम कंपेयर कर रहे हैं, इसमें भी हम कंपेयर कर रहे हैं, इसको पढ़ते हैं। World Bank data show that in 2011, 42% of the income was held by the top 20% of the population in Pakistan, that comparable figure of India. इसमें भी हम कंपेयर कर रहे हैं। At the bottom of the distribution to Pakistan seems marginally better with ninety, 94% of the income in the hands of the bottom 20% for Pakistan versus 8.3% for India. इसमें भी हम कंपेयर कर रहे हैं, इन चारों सेंटेंसेस में हम कंपेयर कर रहे हैं। इसको देखते हैं, living in a society that is well governed create a sense of security. इसमें देखिए ये सेंटेंस बिल्कुल अलग लग रहा है, यहां पर ये sentence totally out of context है, तो इसका आंसर होगा 5। और ये जो सेंटेंस है, ये जो सेंटेंस है, ये सारे इंटर रिलेटेड हैं, इंटरकनेक्टेड सेंटेंसेस हैं, ठीक है। तो इस सेंटेंस, ये जो पैराग्राफ है, इसकी शुरुआत आप कहां से करेंगे? इसकी शुरुआत देखिए, किसी भी पैराग्राफ की शुरुआत जो होती है वो नॉर्मली नाउन से होती है, फिर उस नाउन को रिप्लेस करने के लिए एक प्रोनाउन का प्रयोग हम करते हैं। जैसे मैंने प्रीवियस स्लाइड में आपको बताया था कि जो डिस्ट्रिक्ट्स वगैरह वहां पर यूज हुए हैं उसके लिए मैंने these word का यूज हुआ है, ठीक है। तो यहां पर हम वर्ल्ड बैंक से इसको शुरू कर सकते हैं। World Bank data show that in 2011 42% of the income was held by, यहां पर ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, यहां से हम शुरू कर सकते हैं इसको। और यहां पर देखिए हम क्या बता रहे हैं, World Bank data show that in 2011 42% of the income was held by the top 20% of the population in Pakistan, the comparable figure for India was 44%। मतलब इंडिया में जो रिच लोग हैं उनकी संख्या ज्यादा है।
अब इसके बाद हम ये जोड़ सकते हैं क्योंकि यहाँ पर हम एक फैक्ट बता रहे हैं और उस फैक्ट को यहाँ पर हम रिप्लेस कर रहे हैं दिस से। Could this be because there was greater income inequality in Pakistan than in India? क्या ऐसा इसलिए हो सकता है कि पाकिस्तान में ज़्यादा इनइक्वालिटी है, इनकम इनइक्वालिटी ज़्यादा है? तो इसके बाद थर्ड के बाद ये सेकंड सेंटेंस ही यहाँ पर आपका बनेगा। तो इस तरीके से आप मैंडेटरी पेयर बना के इनका एक पेयर बना सकते हैं। तो यहाँ पर अब देखिए, यहाँ पर नीचे जो ऑप्शन मिलेगा, यदि आपको थ्री टू का ऑप्शन मिलता है, थ्री के बाद टू आएगा, तो बस उसके अकॉर्डिंग आप अपना आंसर लगा सकते हैं। आप जरूरी नहीं है कि थ्री टू के बाद जो बाकी सेंटेंस है उनको भी आप लगाएँ। यदि थ्री टू का ऑप्शन आपको नीचे मिल रहा है तो उसके अकॉर्डिंग आप आंसर लगा के आगे बढ़ सकते हैं। तो ये एक टेक्निक है कि चार से पाँच सेकंड में एक क्वेश्चन को किस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे उम्मीद है कि ये आपको ये समझ में आया होगा। ये सेंटेंस वन टू थ्री फोर कनेक्टेड हैं, बाकी के सेंटेंस कनेक्टेड नहीं हैं। अब देखिए ये एक सेंटेंस है और इसको हम देखते हैं, the effect of land reform and agrarian transformation. इसमें हम लैंड रिफॉर्म और एग्रेरियन ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। The great marches and rally winding across distant villages, इसमें मार्चेज और रैली की बात कर रहे हैं। There are slogan asserting pride in being a Dalit. हाँ, इसमें देखते हैं, आगे देखते हैं। There is a resurgence of folk fare, sites of atrocity have become places of pilgrimage, traditional musical instrument of Dalit. तो इसमें भी हम दलित की बात कर रहे हैं, इसमें भी हम दलित की बात कर रहे हैं, इसमें टुडे इसमें भी हम दलित की बात कर रहे हैं। ठीक है, और इसमें, इसमें भी हम दलित की बात कर रहे हैं, लेकिन दलित इनडायरेक्टली दिया है इसमें। देखिए, the great marches and rally winding across distant villages and small towns and uniting people around a set of core demand are connecting people physically and emotionally. ठीक है, और देखिए today sites of Dalit rallies are crowded with a rich display of books. मतलब आज की तारीख में जो दलित लोग हैं उनकी जो रैलीज होती हैं उसमें काफ़ी रिच डिस्प्ले रहता है बुक्स का एंड पब्लिकेशन का। ठीक है, और यहाँ पर हमने बोला है there are slogans asserting pride in being Dalit. इसके बाद ये सेंटेंस बन सकता है, ये कनेक्टेड है सेंटेंस। ठीक है, ये कनेक्टेड है, तो ये चारों सेंटेंस कनेक्टेड हैं, ये कनेक्टेड है, ये कनेक्टेड है, ये कनेक्टेड है, ये कनेक्टेड है, और ये कनेक्टेड इसलिए नहीं है क्योंकि इसमें हम लैंड रिफॉर्म्स और एग्रेरियन ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं। ठीक है, इसमें हम दलित और दलित के जो मूवमेंट्स होते हैं, जो उनकी रैली और मार्चेज होते हैं, उसके बारे में इसमें हम बात कर रहे हैं। तो ये सेंटेंस शुरू कहां से होगा? इस सेंटेंस को आप यहां से शुरू कर सकते हैं। Today, today sites of Dalit rallies are crowded with a rich display of books and publication, a wide spread practice in left rallies of yore. ठीक है, इसके बाद आप बोल सकते हैं इसके बाद रैली, रैली का एक्चुअली आएगा, यहाँ पर ये बोल सकते हैं the great marches and rally winding across distant villages and small towns and encountering people around a set of core demands are connecting people physically and emotionally. ठीक है, इसको आप बाद में बोल सकते हैं, थोड़ा सा देखना पड़ेगा आपको। एक्चुअली सेंटेंस यहीं से शुरू होगा और यहाँ पर एक्चुअली रैली का एक वर्ड मिलना चाहिए। Fusion and rhythmic dances of great power and poise and street plays. हाँ, इसके बाद ये वाला सेंटेंस फोर वाला सेंटेंस जुड़ सकता है। ठीक है, फाइव फोर का एक कॉम्बिनेशन इसमें बन सकता है। तो इसमें तो हमें ऑड वन आउट निकालना है। ऑड वन आउट के लिए इसका आंसर जो होगा वो होगा आपका फर्स्ट। यहाँ देखते हैं यहाँ पर क्या सेंटेंस है, international diplomacy is hardly a zero sum game, it has become even more complicated with the passage of time. International diplomacy की बात हो रही है इसमें। आगे देखते हैं, multilateral fora have today become indispensable to the conduct of international diplomacy. इसको पढ़ते हैं, hence giving a new direction to the country's foreign demands. इसको देखते हैं, systematic national and decision making factors must determine foreign policy. इसमें भी फॉरेन पॉलिसी है। It would seem, however, that the kind of exercise has yet to be undertaken even a shift in policy have been affected. इसमें एक्चुअली क्या कराया है हमने, इसमें प्रॉब्लम बताई है। देखिए, international diplomacy is hardly a zero sum game, it has become even more complicated with the passage of time. इसमें हमने ये बताया है कि हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है, हमारी जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी है, वो जीरो सम गेम बन गई है। ये किसी ने, किसी राइटर ने यूज़ किया है, इसका, इसका किस सेंस में ये यूज़ किया है थोड़ा सा देखना पड़ेगा। ठीक है, hence giving a new direction, इसमें हम बात कर रहे हैं systematic national decision making factors and determine foreign policy choices, maintaining coherence and balance is also a vital aspect. अब देखिए, इसमें आप ये बता रहे हैं कि जो इंटरनेशनल पॉलिसी वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो गई है। ठीक है, इसमें भी आप ये बता रहे हैं कि क्या कर सकते हैं इसको, इस, आ, इसको और ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए। इसमें भी हम ये बता रहे हैं कि क्या रिक्वायरमेंट है। देखिए, ये वाइटल एस्पेक्ट एक वर्ड आया है यहाँ पर। ठीक है, it would seem however that this kind of exercise is yet to be undertaken even as shift in policy. इसमें भी हम पॉलिसी के बारे में बता रहे हैं, लेकिन इसमें हम देखिए क्या बता रहे हैं, मल्टीलेटरल फोरा, फोरा मतलब फोरम का प्लूरल है ये, multilateral forum have today become indispensable to the conduct of. इसमें हम मल्टीनेशनल फोरम्स की बात कर रहे हैं कि फॉरेन पॉलिसी को कंडक्ट के लिए, फॉरेन पॉलिसी के अच्छे कंडक्ट के लिए मल्टीलेटरल फोरम पर उसका जाना जरूरी है। Multilateral forum have today become indispensable to the conduct of international diplomacy and how a nation deals with और adjust to to alphabetic soup of organisation that exist. ये थोड़ा सा आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है।
हालांकि रिलेटेड तो है लेकिन क्लोजली रिलेटेड नहीं है। तो ये सेकंड इसका आंसर हो जाएगा वन टू थ्री फोर, अ, इसमें जो है वो रिलेटेड, अ, रिलेटेड पैराग्राफ के पार्ट हैं। ठीक है, तो इस सेंटेंस को आप शुरू कहाँ से करेंगे? देखिए हेंस वाला सेंटेंस नॉर्मली, अ, आखिरी में आता है क्योंकि हेंस से हम कंक्लूजन निकालते हैं। तो सेंटेंस आप यहीं से शुरू करेंगे, international diplomacy is hardly zero sum game, यहीं से शुरू करेंगे क्योंकि इसमें एक, इसमें एक, अ, एक टॉपिक, इसमें एक नाउन का हमने यूज़ किया है। ठीक है, उसके बाद आप इसको तो बाद में रखेंगे, उसके बाद आप यहाँ से जोड़ सकते हैं, वन के बाद फोर आ सकता है इसमें। ठीक है, ये ऑप्शंस पर डिपेंड करेगा कि नीचे ऑप्शंस कौन से दिए हैं, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग ये आप कर सकते हैं। तो इसमें आंसर क्या है? इसमें आंसर सेकंड है आपका। ठीक है, ऑड वन आउट जो है वो सेकंड है। ये सेंटेंस देखते हैं, the idea of the N H R C, N H R C क्या है ये इसमें बताएंगे। As an unbiased arbiter in conflict situation is widely perceived as essential to the promotion and protection of, अच्छा अच्छा अच्छा, ये ह्यूमन राइट्स है, नेशनल ह्यूमन राइट कॉर्पोरेशन है ये, या नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन। ठीक है, तो इसमें बात कर रहे हैं, इसमें देखते हैं as an icon of independence the legitimacy and credibility of N H R C, ये भी कनेक्टेड लग रहा है। The public need to have the confidence that the commission, इसमें भी कमीशन वर्ड आ गया, ये भी कनेक्टेड है। Sure enough the labelling and stigmatization of the minority community in this manner, नहीं नहीं ये गलत है, ये अलग है, बिल्कुल अलग है ये। इसमें हम माइनॉरिटी कम्युनिटी की बात कर रहे हैं। इसमें देखिए, अ, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की बात हो रही है, इसमें भी नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की बात हो रही है, अ, इसमें भी कमीशन वर्ड आया है। ठीक है, तो ये एक रेफरेंस पॉइंट मिल गया कि ये कनेक्टेड है सेंटेंस। इसमें हम क्या बात कर रहे हैं इसको देख लेते हैं थोड़ा सा। Majoritarianism is a real issue of Indian today. It has led to a legitimate fears about the creed dictating policy and compromising functioning. In this scenario, it is responsibility of rights watchdog institution. इसमें भी हम राइट्स की और वॉचडॉग इंस्टीट्यूशन की बात कर रहे हैं। वॉचडॉग मतलब जो, जो निगरानी रखता है कि राइट्स को किस तरीके से इंप्लीमेंट किया जा रहा है। और इसमें भी देखिए एनएचआरसी वर्ड आ गया यहाँ पर। तो ये हुआ आपका, ये हुआ, ये हुआ और ये हुआ, ये कनेक्टेड है, ये डिस्कनेक्टेड है। ठीक है, क्योंकि इसमें हम माइनॉरिटी की बात कर रहे हैं, तो फोर जो है ये सही इसमें आपका आंसर होगा। ये टाइप टू के क्वेश्चन है और इसमें क्या करना है, इसमें आप कनेक्टर के ये सेंटेंस हैं। ठीक है, और इसमें क्या होता है, इसमें देखिए यहां पर ये दो सेंटेंस दिए हैं कि India has given birth to some really bold women. ठीक है, इंडिया ने बर्थ दिया है या इंडिया ने कुछ ऐसी बहादुर औरतों को रिसेंटली पैदा किया है। ठीक है, तो यहां पर ये सेंटेंस दिया है, एक सेंटेंस ये है और एक सेंटेंस दिया है। They stood at the world frontier to represent Indian subcontinent with all its glamour and glory.
तो यहाँ पर एक्चुअली ये सेंटेंस का एक्सटेंशन है कि बर्थ कैसे दिया है, मतलब India has given birth to some really bold women. India ने कुछ हाल ही के समय में कुछ केपेबल महिलाओं को जन्म दिया है और यहाँ पर उसको एक्सटेंड करके बताया है कि ऐसा क्यों कह रहे हैं हम। ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि they stood at the world frontiers to represent India subcontinent, Indian subcontinent with all its glamour and glory. ठीक है, they stood at the world frontier to represent Indian subcontinent with all its glamour and glory. तो ये दो सेंटेंस हैं। अब इसमें से कनेक्टर कौन सा स्टार्ट होगा? एक्चुअली ये कनेक्टर नहीं है, ये फ्रेज स्टार्टर है, ये कनेक्टर के सेंटेंस नहीं है ये, कि किस पर्टिकुलर सेंटेंस से ये सेंटेंस इस तरीके से स्टार्ट हो कि दोनों एक ही में बन जाए, एक सेंटेंस बन जाए दोनों का। ठीक है, तो देखिए इसमें हम इस तरह के इस तरह के स्टार्टर्स में प्रेजेंट पार्टिसिपल का काफी यूज होता है। यदि आप इस तरह से बोलें इसको कि standing at the world frontier to represent India, to represent Indian subcontinent, standing at the world frontier to represent Indian subcontinent, India has given birth to some really bold women, इस तरह से आप बोल सकते हैं। ठीक है, standing at the world frontier, world frontier पर खड़े होते हुए, बड़े वर्ल्ड फ्रंटियर पर खड़े होने के साथ ही, standing at the world frontier to represent India, ठीक है, it has given birth to some really bold women, इस तरह से ये सेंटेंस बन सकता है ये। ठीक है, गिवन बर्थ टू सम यहां से नहीं बनेगा ये, all its glamour and glory यहां से भी नहीं बनेगा, यहीं से बनेगा। इस तरह के स्टार्टर में प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज काफी होता है, जिसमें हम दो कामों को एक साथ करते हैं। उसमें हम फर्स्ट वाला जो सेंटेंस है उसमें हम प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज करते हैं। तो एक सेंटेंस में हम बोल रहे हैं कि वर्ल्ड फ्रंटियर पर, वर्ल्ड फ्रंटियर पर इंडियन सबकॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करते हुए, वर्ल्ड फ्रंटियर पर इंडियन सबकॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करते हुए इंडिया ने कुछ रियली बहादुर महिलाओं को, कुछ रियली केपेबल महिलाओं को जन्म दिया है। तो यहां से ये सेंटेंस बन सकता है। तो इसका आंसर होगा ओनली ए, यहां से नहीं बनेगा गिवन बर्थ टू सम। इसमें थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस चाहिए, इसमें आपको थोड़ा सा सेंस क्रिएट करना पड़ेगा कि कहां से सेंटेंस बन सकता है, कहां से सेंटेंस नहीं बन सकता। इस, इस बारे में मैं थोड़ा सा डिटेल वीडियोस भी बनाऊं, बताऊंगा, बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि किस तरीके से इन सेंटेंसेस को बनाया जाता है। जैसे यहां से आप बनाएं अगर given birth to some, given birth to some really bold women they stood, नहीं बनेगा यहां से, यहां से आप सेंटेंस बनाएंगे नहीं बनेगा। All its glamour and glory से नहीं बनेगा क्योंकि ये लास्ट का पार्ट उठा के यहां पर रख दिया है।
क्योंकि ये क्या है, ये बेसिकली फ्रेजेस हैं, all its glamour and glory, given birth to some, ठीक है, तो इनसे नहीं बनेगा। स्टैंड, देखिए यहां से सेंटेंस इसलिए बन सकता है क्योंकि इसमें हम प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज कर रहे हैं। प्रेजेंट पार्टिसिपल का मतलब होता है कि दो काम एक साथ हो रहे हैं, मतलब ऐसा करते हुए, ऐसा करते हुए कुछ हो रहा है, तो इसलिए यहां से सेंटेंस बन सकता है। यहां पर ये फ्रेजेस हैं, इनसे सेंटेंस नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो ए इसमें आपका सही आंसर होगा। I hope आपको ये समझ में आया होगा। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए ये है, ठीक है, each individual has to chart its own way to the goal of secularism, there can be no guideline for such a choice. देखिए यहां पर हम, यहां पर हम एक फैक्ट बता रहे हैं कि ईच इंडिविजुअल, चूंकि हर इंडिविजुअल को अपना एक अलग रास्ता बनाना है सेकुलरिज्म के लिए, इसलिए there can be no guideline for such a choice. मतलब इसलिए का सेंस यहां पर आपको डालना है, यानी एज और सिंस से इन दो सेंटेंस को जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहां पर हमने शुरू में ही बोला है कि no guidelines can be there, no guidelines there, no guidelines can be there for each individual, no guideline can be there for such a choice. हाँ, यहां से बन जाएगा, no guideline can be there for such a choice as each individual has to chart its own way to the goal of secularism, ठीक है, यहां से बन जाएगा। यहां से देखते हैं, charting with no guidelines, charting with no guidelines, each individual has to, has to chart its own way to the goal. नहीं नहीं, यहां से नहीं बनेगा। द गोल ऑफ सेकुलरिज्म, नहीं, यहां से भी नहीं बनेगा, ठीक है। तो यहां से ये सेंटेंस बन जाएगा, no guidelines can be there for such a choice as each individual has to chart its own way to the goal of secularism. इसमें एज भी आपको लगाना पड़ेगा आगे, तो इसमें केवल ए से ही सेंटेंस बन पाएगा आपका, और सेकंड इसका सही आंसर आपका होगा। क्वेश्चन नंबर 8 हम देखते हैं, India is extremely rich in its ecology which is varied with genetically diverse forest resources. It is one of the world top 12 nation having mega diversity, uh, in term of biological resources. ये भी प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज करके बन जाएगा। देखिए यहां से बन जाएगा ये कि India is extremely rich in its ecology which is varied with genetically diverse forest resources. एक में हम बता रहे हैं, एक्चुअली इसमें दोनों ही फैक्ट हम साथ में स्टेट कर रहे हैं, दोनों ही फैक्ट, एक फैक्ट में हम बता रहे हैं कि India is extremely rich in the ecology which is varied with genetically diverse forest, कि इंडिया एक्सट्रीमली रिच है क्यों है रिच वो हम बता रहे हैं, क्योंकि इसमें जेनेटिकली डाइवर्स फॉरेस्ट रिसोर्सेज बहुत ज्यादा हैं। उसके बाद हम उस सेंटेंस में वही सेम चीज बोल रहे हैं, ऑलमोस्ट सेम चीज बोल रहे हैं कि it is one of the world top 12 nations having mega diversity in term of biological resources. तो ऑलमोस्ट दोनों ही सेंटेंसेस आपस में इंटर रिलेटेड हैं और एक ही, एक ही फैक्ट को एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो यहां पर प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज हो सकता है, क्योंकि प्रेजेंट पार्टिसिपल में हम क्या करते हैं, दो फैक्ट्स को हम एक साथ बोलते हैं या दो एक्शंस को हम एक साथ बोलते हैं। तो इसमें आपका प्रेजेंट पार्टिसिपल किससे बन सकता है, हैविंग से बन सकता है। Having mega diversity in term of, having mega diversity in term of biological resources, India is extremely rich in its ecology which is varied with genetically diverse forest resources. इस तरीके से ये बन जाएगा। निश्चित रूप से यहां से ये प्रेजेंट पार्टिसिपल से बन सकता है। यहां से जेनेटिकली डाइवर्स फॉरेस्ट नहीं, ये एक फ्रेज है। Genetically diverse forest, genetically diverse forest can make India's, नहीं यहां से नहीं बनेगा। इकोलॉजी विच इज रिच यहां से भी नहीं बनेगा। ये थोड़ा सा आप यदि स्टूडेंट्स प्रैक्टिस करें तो इसका वो काफी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। इसमें केवल बी ही सही आंसर आपका होगा। ठीक है, तो इस तरह के वीडियो में कुछ और बनाऊंगा जिसमें मैं डिटेल में थोड़ा सा बताऊंगा आपको कि किस तरीके से ये बनते हैं सेंटेंस। ठीक है, अब देखिए इस सेंटेंस को देखते हैं। There are a large number of people in our society who have formally studied और are studying science. They, they are clearly driven by job expectations. देखिए यहां पर हम क्या बता रहे हैं, यहां पर हम क्या बता रहे हैं, there are large number of people in our society who have formally studied and are studying science. हमारी सोसाइटी में से बहुत सारे लोग हैं जो या तो साइंस को पढ़ चुके हैं या साइंस पढ़ रहे हैं। ठीक है, ऐसा वो क्यों कर रहे हैं? Because they are clearly driven by job expectations, क्योंकि जॉब एक्सपेक्टेशंस का जो फैक्टर है वो उनको ड्राइव कर रहा है। ठीक है, मतलब यहां पर हम क्या लगा सकते हैं, यहां पर हम, हम पास्ट पार्टिसिपल का प्रयोग कर सकते हैं। अब आप पूछेंगे कि पास्ट पार्टिसिपल क्या होता है। पास्ट पार्टिसिपल में हम एक व्यक्ति की या एक वस्तु की स्टेट को बताते हैं, उसकी दशा को बताते हैं। तो निश्चित रूप से यहां पर, यहां पर देखिए प्रेजेंट पार्टिसिपल इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि दो काम एक साथ नहीं हो रहे हैं। हम यहां पर बता रहे हैं कि चूंकि लोगों की दशा ऐसी है, चूंकि लोग ड्रिवन है जॉब एक्सपेक्टेशन से, इसलिए या तो वो साइंस को पढ़ रहे हैं या वो साइंस को पढ़ चुके हैं। तो यहां पे लोगों की दशा, लोगों का स्टेट बताना है, तो इसलिए यहां पर हम प्रेजेंट, सॉरी पास्ट पार्टिसिपल का यूज करके इस सेंटेंस को बना सकते हैं। पास्ट पार्टिसिपल क्या होता है? पास्ट पार्टिसिपल जो ईडी और ईएन फॉर्म होती है, वर्ब की जो ईडी और ईएन फॉर्म होती है, जैसे टायर्ड हुआ, ड्रिवन हुआ, ठीक है, रिटर्न हुआ, ये सारे होते हैं पास्ट पार्टिसिपल। तो पास्ट पार्टिसिपल के थ्रू हम इसको स्टेट कर सकते हैं।
Clearly driven by job expectations, there are a large number of people in our society who have formally studied or are studying science. इस तरीके से पहले हमने स्टेट बता दी, चूंकि लोग, देखिए clearly driven by job expectation का मतलब है कि चूंकि लोग ड्रिवन हैं किस चीज से, जॉब एक्सपेक्टेशन से, इसलिए या तो वो साइंस पढ़ रहे हैं या पढ़ चुके हैं। तो यहां से सेंटेंस बन जाएगा। यहां से देखिए, job expectations are driving people, job expectations are driving people, मतलब जॉब एक्सपेक्टेशन लोगों को ड्राइव कर रहे हैं, इसलिए वो या तो साइंस पढ़ रहे हैं या पढ़ चुके हैं। ठीक है, इसका थोड़ा सा सेंस नहीं बन रहा। Job expectations are driving people, that is why people are studying science. ठीक है, इसके साथ कंटिन्यूस टेंस तो जुड़ सकता है, लेकिन परफेक्ट टेंस कैसे जुड़ेगा इसके साथ? Job expectations are driving people, that is why, that is why भी लगाना पड़ेगा इसमें आपको एक्चुअली। ठीक है, तो इससे नहीं बनेगा। फॉर्मली स्टडिंग साइंस एंड, नहीं, यहां से भी नहीं बनेगा। इसमें केवल सी आपका सही आंसर होगा, मतलब थर्ड आपका इसका सही आंसर आपका होगा। देखिए ये कॉलम बेस्ड क्वेश्चन है, ये टाइप थ्री है। मैं दो टाइप के क्वेश्चन आपको ऑलरेडी बता चुका हूं और इस तरह के क्वेश्चंस प्री और मेंस दोनों ही एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, प्री एग्जाम में एक आपसे पैसेज पूछा जाएगा, ये दस नंबर के फ्रेज रिप्लेसमेंट पूछे जा सकते हैं और दस नंबर का स्पॉटिंग एरर या इस तरह के जो क्वेश्चंस जो मैं समझा रहा हूं इस समय, ये आपसे पूछे जा सकते हैं। और इस तरह के क्वेश्चंस जो मैं बता रहा हूं आपको, इस टेक्निक को जो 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 बता रहा हूं मैं, जिस तरीके इस तरीके से आप करते हैं तो चार या पांच सेकंड में एक क्वेश्चन का आंसर आप निकाल सकते हैं। A group made up of people who agree, इसमें क्या करना होता है, इसमें देखिए यहां पर कॉलम बेस्ड सेंटेंस है ए, बी और सी। ठीक है, ये तीन सेंटेंस दिए हैं और यहां पर दिया है आपका डी, ई और एफ। अब यहां पर इन सेंटेंसेस को आपको आपस में मिलाना है और एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। इसको आप इससे भी मिला सकते हैं और इसको इससे या इससे भी मिला सकते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल इसको इससे ही मिलाएंगे, इसको इससे ही मिलाएंगे, इसको इससे ही। आपस में आप ऐसे भी मिला सकते हैं इन सेंटेंसेस को, ऐसे, ऐसे और ऐसे भी मिला सकते हैं। ठीक है, A group of a group made up of people who agree to everything all time is not really society in managing dissent, इससे नहीं बन रहा। इससे देखते हैं the essence of democracy is to be found in the method it uses to deal, deal के साथ विद आना चाहिए, इससे नहीं बन रहा, इससे भी नहीं बनेगा। इसको देखते हैं, democracy societies, democratic societies are the best of the available models, available models, models के साथ पैराडॉक्सिकल नहीं जुड़ेगा, बाय ट्राइंग नहीं जुड़ेगा, ये जुड़ जाएगा। इन मैनेजिंग डिसेंट, देखिए यहां पर क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा सा मैं डिटेल में बताता हूं। यहां पर हम ये बता रहे हैं कि कौन सा मॉडल, जो गवर्नेंस का जो मॉडल होता है उसमें से कौन सा मॉडल आज की तारीख में सबसे अच्छा है। तो यहां पर हम ये बता रहे हैं इस वाले सेंटेंस में कि democratic society are the best of the available models, जो अवेलेबल मॉडल्स हैं उसमें डेमोक्रेटिक सोसाइटी का जो मॉडल है वो बेस्ट है वो बेस्ट क्यों है उसमें हम रीजन बता रहे हैं, in managing dissent with the least harmful effect on the dissenter. कोई व्यक्ति यदि सरकार से, ठीक है, या किसी व्यक्ति से डिसेंट होता है तो डिसेंटर जो है, जो डिसएग्री कर रहा है किसी व्यक्ति से, किसी सरकार से, उसके, उसके, उसके रूल से, रेगुलेशन से, तो डिसेंटर के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। डिसेंटर पर जो हार्म होगी वो लीस्ट होगी। और यही खूबसूरती है, यही ब्यूटी है डेमोक्रेसी की, ठीक है। तो ये जो सेंटेंस है, यानी, अ, सी और डी जो सेंटेंस है, कंप्लीट और एक मीनिंगफुल सेंटेंस बना रहे हैं। Democratic society are the best of the available models. वो बेस्ट क्यों है, अ, वो बेस्ट किस चीज में है, हम ये भी बोल सकते हैं किस चीज में बेस्ट है। जैसे, जैसे कोई भी स्टूडेंट है, he is best in mathematics, ठीक है, he is best in dancing, तो यहां पर इन आ सकता है, इनका एक सेंस बन रहा है यहां पर। तो democratic society are the best of the available model in managing dissent. Managing dissent को मैंने, डिसेंट को मैनेज करने के हिसाब से डेमोक्रेटिक सोसाइटी जो है वो बेस्ट है, ठीक है। तो डिसेंट होता है डिसएग्रीमेंट, तो इसलिए सी और डी का इसमें कंप्लीट, मीनिंगफुल और कंटेक्सचुअल इसमें एक सेंस क्रिएट हो रहा है, इसलिए सी और डी यहां पर आपको सही आंसर होगा। बाकी के सेंटेंस आप जोड़ के देखिए, आप बाकी के सेंटेंस जुड़ेंगे नहीं पहले तो, और उनका सही मीनिंग नहीं निकलेगा। तो इस तरीके से इनको आपको करना है। एक सेंटेंस और देखते हैं, doctors already use computer based tools to work out whether a patient is at, at के साथ हम, अ, एट रिस्क जोड़ सकते हैं, at the risk of death in patient with heart disease than, than human experts. Doctors already use computer based tools, नहीं नहीं यहां से नहीं बनेगा, यहां से देखते हैं, scientist have developed an artificial intelligence system that can better predict the risk of death in patient with heart disease than human expert. देखिए ये, ये यहां बन जाएगा आपका। इसको देखिए मैं समझाता हूं आपको कि scientist have developed an artificial intelligence system. Scientist ने एक आर्टिफिशियल, uh, इंटेलिजेंस सिस्टम डेवलप किया है दैट कैन बेटर प्रिडिक्ट। देखिए बेटर यहां पर एक वर्ड आ रहा है बेटर, बेटर के बाद हम क्या लगाते हैं, बेटर के बाद हम देन लगाते हैं, तो देन भी इसमें लगा हुआ है, ठीक है। That can better predict, predict what, predict किस चीज को प्रिडिक्ट करना है, प्रिडिक्ट करना है रिस्क को, ठीक है। Predict the risk of death, predict the risk of death, risk of death को किसमें करना है, पेशेंट में, ऐसे पेशेंट जो हार्ट डिजीज से पीड़ित हैं। तो ये सेंटेंस का एक, एक सही पेयर बन रहा है यहां पर, इस सेंटेंस का ये जो ग्रुप है आपका, इसका एक सही पेयर बन रहा है, और बी और ई इसमें आपका सही आंसर होगा।
ठीक है, इसको देखते हैं। Scientist including those from the University College London in the UK wanted to see if they could create a model, uh, model that can, इस तरह से बनना चाहिए, model, uh, model for which this work was compared against made predictions based on 27 variable chosen by medical expert। यहां से सेंटेंस मीनिंगफुल नहीं बन रहा। देखिए सी और डी, सी और डी का आप यदि बनाते भी हैं तो सी और डी का इसमें ऑप्शन ही नहीं है, यानी ये दोनों का पेयर नहीं बन सकता। आप ऐसे भी लॉजिकल, अ, एप्लीकेशन को, अ, कर सकते हैं। सी और डी को अगर, अगर सी और डी सही भी है लेकिन सी और डी का ऑप्शन ही नहीं है इसमें, ठीक है, तो इसलिए वो सी और डी का ऑप्शन नहीं है, बी और ई इसमें आपका सही आंसर होगा। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने 10-12 सेंटेंस अलग-अलग टाइप के इसमें मैंने समझाए हैं और मुझे उम्मीद है ये अच्छे तरीके से आपको समझ में आए होंगे। IBPS PO के लिए, clerk के लिए और दूसरे सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए ये वीडियो क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। इस वीडियो क्लास का फीडबैक आप ग्रुप में जरूर दीजिएगा ताकि मुझे पता पड़े और, और भी मैं वीडियो क्लासेस, आ, जैसा कि स्टूडेंट ने बोला है कि मैं अपनी थोड़ी सी स्पीड बढ़ाऊं और ज़्यादा ज़्यादा वीडियो क्लासेस प्रोवाइड कराऊं, तो मैं करूंगा और आपको अच्छे अच्छे वीडियो क्लास जिसमें, जिससे आपका सिलेक्शन हो, जिसके आपके अच्छे मार्क्स आएँ, ऐसे मैं प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है, तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.